सिकन्दरा गंगापुर मेगा हाईवे पर रामगढ़ स्कूल के पास एक आवारा पशु आने पर सड़क हादसे में दो युवक घायल हो गए। हादसे के बाद दोनों युवक बेहोशी की हालत में सड़क पर पड़े रहे, पर किसी ने उनकी मदद नहीं की। उसी दौरान समाजसेवी ओमप्रकाश घूमणा बा, बांदीकुई से लौट रहे थे, तभी उन्होंने सड़क पर भीड़ देखी तो गाड़ी रोककर मौके पर पहुंचे और देखा दो युवक बेहोशी की हालत में सड़क पर पड़े थे। उन्होंने तत्काल ही दोनों युवकों को इलाज के लिए अपनी ही गाड़ी से नजदीकी अस्पताल गीजगढ़ में भर्ती कराया। सड़क हादसे में घायल व्यक्ति राजपाल बैरवा निवासी रामेड़ा को जिला अस्पताल के रेफर किया गया। घायल के परिजनों को फोन करके घटना की जानकारी दी गई। इस अवसर पर घूमणा के साथ रामहरी गीजगढ़, अशोक सैनी, गोलू शर्मा भी मौजूद रहे। वहां पर वीडियो बनाने व फोटो खींचने में लोग व्यस्त थे। जिस जगह पर हादसा हुआ वहां पर आसपास के लोगों और राहगीरों की भीड़ लगी हुई थी। जितने भी लोग वहां पर मौजूद थे घायलों की मदद करने के बजाय फोटो खींचने में व्यस्त थे। अस्पताल की व्यवस्थाओं को लेकर दो दिन पहले जड़ा था ताला। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र गीजगढ़ की खराब व्यवस्थाओं को लेकर सैकड़ों ग्रामीणों ने अस्पताल के ताला लगा दिया था। उनका कहना था कि 40 गांव के बीच में महत्वपूर्ण अस्पताल में मात्र दो डॉक्टर हैं। चालीस चार कट है यहाँ पर। चार पद रिक्त हैं। ऐसे में अस्पताल सूना सूना नजर आता है। ग्रामीणों ने बताया कि अगर अस्पताल में शीघ्र डॉक्टर नहीं लगाए तो बड़ा आंदोलन करेंगे।